नमस्कार दोस्तों, आज इस महत्वपूर्ण पत्रकार वार्ता में आप सबका स्वागत है। देश के समक्ष भ्रष्टाचार का एक गंभीर मुद्दा सामने है, जिस पर पर्दा डालने की साजिश की जा रही है और उसको लेकर आज congres अध्यक्ष स्वयं आपके बीच में आए हैं। मैं बगैर किसी विलंब के अनुरोध करूंगा आदरणीय congres अध्यक्ष जी से कि वो आपको अपनी बात कहेंगे।
नमस्कार। We are regularly doing press conferences. अब हर मतलब तीन चार दिन हमारा प्रेस कॉन्फ्रेंस होता है, मगर प्रधानमंत्री प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करते हैं कभी। मतलब अपने आप को जो देश की मीडिया है उनके सामने हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री एक्सपोज नहीं होना चाहते हैं। काफी समय से हम राफेल हवाई जहाज की डील में भ्रष्टाचार की बात कर रहे हैं और ये नया किस्सा नहीं है, अब ये एक दो सालों से ये बातचीत चल रही है। और हमारी तीन चार हमारे सवाल हैं। एक सवाल है कि 526 करोड़ रुपए के हवाई जहाज को 1600 करोड़ रुपए में क्यों खरीदा गया? दूसरा सवाल है, हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड से कॉन्ट्रैक्ट छीनकर अनिल अंबानी को कैसे दिया गया? तीस हजार करोड़ रुपए का ऑफसेट कॉन्ट्रैक्ट अनिल अंबानी को क्यों मिला? एचएएल बैंगलोर के पास जमीन है, एचएएल बैंगलोर के पास रेप्यूटेशन है, एचएएल बैंगलोर हवाई जहाज बनाती है। अनिल अंबानी को एचएएल से छीन के आपने क्यों दिया? हिंदुस्तान के युवाओं से रोजगार क्यों लिया? उसके बाद हिंदुस्तान में रोजगार की कमी है, आपने फ्रांस की सरकार को कहा कि आप भैया हवाई जहाज फ्रांस में बनाइए और छत्तीस हवाई जहाज की जरूरत है। तो ये हमारे सवाल हैं। और आपने वैसिलेशन सरकार का देखा, डिफेंस मिनिस्टर ने जब modi जी फ्रांस गए वापस आए, डिफेंस मिनिस्टर ने सीधा बोला कि देखिए मुझे कुछ नहीं मालूम, मुझे नहीं मालूम, प्रधानमंत्री को मालूम है फ्रांस में क्या हुआ है। फ्रांस के राष्ट्रपति होलैंड कहते हैं कि नरेंद्र modi ने डायरेक्ट हमें ऑर्डर दिया है, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ने सीधा बोला भैया अनिल अंबानी को देना है, छत्तीस हवाई जहाज खरीदने हैं और फ्रांस में बनेगा। तो हम आपको केस प्रेजेंट कर रहे हैं और हम देश को केस प्रेजेंट कर रहे हैं और कह रहे हैं कि सवाल सरकार को सवाल के जवाब देने हैं, एक भी जवाब नहीं आता है। डिफेंस मिनिस्टर सीतारमन पहले कहती हैं हाँ हम पार्लियामेंट में प्राइस रखेंगे, फिर कहती हैं price is a secret. Macron ji आते हैं, मनमोहन सिंह जी, मैं आनंद शर्मा जी उनके साथ बैठते हैं, कहते हैं भैया प्राइस is a secret, कहते हैं नहीं price is not a secret, Hindustan के टैक्स पेयर का पैसा है, प्राइस सीक्रेट कैसे हो सकता है? उसके बाद प्राइस निकलती है, डैसॉल्ट की ब्रोशर में प्राइस साफ निकलती है, 1600 करोड़ रुपए पैसा डैसॉल्ट को दिया गया। तो ये हमारे सवाल है। वैसिलेशन होता जाता है, प्रधानमंत्री तो बोलते नहीं है, अरुण जेटली जी बोलते हैं, निर्मला सीतारमन जी बोलते हैं। हमने जेपीसी मांगी, कहा कि देखिए ज्यूरिसडिक्शन पार्लियामेंट का है, करा दीजिए, आइए सामने करा दीजिए ना। अरुण जेटली जी का ट्वीट आपने देखा, मैंने उनको ट्वीट किया कि चैलेंज किया कि भाई कर दीजिए ना, नहीं करेंगे, ठीक है। अब क्या होता है, आज supreme court अपने ज्यूरिसडिक्शन में जजमेंट देती है और उस जजमेंट से मैं तीन लाइन पढ़ना चाहता हूं। The pricing details have however been shared with the Comptroller and Auditor General, hereinafter referred to as CAG. And the report of the CAG has been examined by the Public Accounts Committee, hereafter, hereafter referred to as PAC. Only a redacted portion of the report has been placed before the Parliament and is in public domain. अब ये इस जजमेंट का फाउंडेशन है। मैं हिंदी में भी बोल देता हूं, जो राफेल हवाई जहाज के प्राइसिंग डिटेल्स हैं, कीमत के डिटेल्स हैं, उनको कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट में लिखा गया है और वो जो रिपोर्ट है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी जो पार्लियामेंट की कमेटी है उसके साथ शेयर किया गया है। ये भाइयों और बहनों जजमेंट का फाउंडेशन है। अब मेरे सामने खड़गे जी बैठे हैं और खड़गे जी पीएसी कमेटी के चेयरमैन हैं पार्लियामेंट में, और आप लोग खड़गे जी से सीधा पूछ लीजिए, क्या सीएजी रिपोर्ट पीएसी कमेटी में आई, नहीं आई, पार्लियामेंट में रखी गई, और इन्होंने जो पीएसी के चेयरमैन हैं इन्होंने सीएजी रिपोर्ट अपनी जिंदगी में देखी है, हाँ या ना, पूछ लीजिए, पूछिए।
देखिए, एक तो सीएजी के पास भी उनका कोई कमेंट्स नहीं है और रिपोर्ट नहीं है सीएजी का। सीएजी के जो पैराज होते हैं वो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को रेफर करते हैं। इसके बारे में ना सीएजी को पता है। आज मैंने डिप्टी सीएजी को बुलाकर पूछा, क्योंकि हमारी मीटिंग भी थी आज पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की 3 बजे। उनको पूछा ये कैसा आ गया, कैसा हो गया, क्या कोई फर्जी तो कोई किए नहीं मेरे सिग्नेचर करके, अगर कोई उतना ही एक्सट्रैक्ट जब सीएजी के पास नहीं है, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में आने का सवाल नहीं है। जब पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में आएगा तो हम वो रिपोर्ट छिपा के नहीं रख सकते, पार्लियामेंट में पेश करते हैं। पार्लियामेंट में भी मैंने पेश नहीं किया। जब पार्लियामेंट में आएगा तभी पब्लिक डोमेन में आएगा, पब्लिक डोमेन में भी नहीं है। तो यह आया रिपोर्ट कहाँ से, किसने दिया? और कानून ये कहता है, रूल ये कहता है कि जब तक पार्लियामेंट को रिपोर्ट वो पेश नहीं किया जाएगा तब तक किसी को भी उसके बारे में बोलने का अधिकार नहीं है। और एक एफिडेविट के माफिक जब एविडेंस कलेक्ट करते हैं तो हम उनका एफिडेविट भी लेते हैं कि ये जो चर्चा हो रही है किसको नहीं कहना चाहिए जब तक हम पार्लियामेंट को पेश नहीं करेंगे। तो ये सब सत्य के बाहर है। ये कैसा हुआ, ये एक बहुत अजब चीज़ है और गजब चीज़ है। ये अ, हमारा, हमको पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में को वहाँ पर खींचा गया है, ये अनट्रुथ।
साढ़े तीन साल में सब ऐसा ही हुआ।
अब, अब आप देखिए, मैं, मुझे एक काम करना पड़ेगा, मुझे कैमरा इधर लाने पड़ेगा, क्योंकि आप लोग मुस्कुरा रहे हो, आप लोग हंस रहे हो, आपको सच्चाई दिखाई दे रही है।
In this four and half year ऐसा ही हो रहा है सब सब।
अब मुझे यह नहीं समझ आ रहा है कि supreme court की जजमेंट में जो उनका बेसिक फाउंडेशन है उसमें यह सवाल कैसे उठ रहा है। यह कैसे हो सकता है कि supreme court के जजमेंट का जो फाउंडेशन है कि प्राइसिंग सीएजी की रिपोर्ट में डिस्कस हुई है और यहाँ पीएसी के चेयरमैन बैठे हैं और इनको सीएजी रिपोर्ट आज तक नहीं दिखी, पीएसी कमेटी में किसी को नहीं दिखी, मगर supreme court को दिख गई। मुझे, मुझे, मुझे समझ नहीं आ रही बात। I am seriously not able to understand. You are, you are laughing but I am not able to understand because देखिए, जब आप झूठ बोलते हैं, भाइयों और बहनों, जब आप कोई झूठ बोलता है तो कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं निकलता है। अब सरकार को हमें यह समझाना है कि ये जो सीएजी रिपोर्ट ये है कहां, कहां है, हमें भी दिखा दें, और पीएसी के जो चेयरमैन हैं खड़गे जी, उनको भी दिखा दें, या शायद कोई और पीएसी चल रही है, किसी और पार्लियामेंट में चल रही है, पता नहीं फ्रांस की पार्लियामेंट में चल रही है, कहीं और चल रही है, मुझे नहीं मालूम। ये हो सकता है आज की, आज की दुनिया में इक्कीसवीं सदी में हो सकता है कि modi जी ने अपनी पीएसी बैठा रखी है पीएमओ में, मैं नहीं जानता हूं, क्योंकि फ्रैंकली इंस्टीट्यूशन की ऐसी की तैसी कर दी है, धज्जियां उड़ा दी, मुझे समझ में नहीं आ रहा क्या हो रहा है यहां पर। एक तरफ इलेक्शन कमीशन कुछ कहता है, दूसरी तरफ supreme court कुछ कहता है, दूसरी तरफ चार चीफ जस्टिस निकलते हैं, मतलब सबकी धज्जियां उड़ा दी हैं। और आप हंस रहे हो, ये बड़ी सीरियस बात है, हंसने की बात नहीं है। यहां पे तीस हजार करोड़ रुपए की चोरी हुई है। और किसानों याद रखिए, छत्तीसगढ़, राजस्थान, मध्य प्रदेश में आपका, आपका कर्जा माफ होने जा रहा है। ये जो पैसा लिया है इन चोरों ने, ये आपका लिया है और किसी का नहीं लिया है। और इन बातों में कोई नहीं फंसने वाला है। पूरा हिंदुस्तान समझता है कि चौकीदार चोर है, सीधी बात है। और हम इसको साबित करके दिखाएंगे कि हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री अनिल अंबानी का दोस्त है और अनिल अंबानी को उसने चोरी कराई है। बोलिए जितना बोलना है, यह सच्चाई है। और हिंदुस्तान की जनता सच्चाई को समझती है, सूंघ पाती है। और modi जी, आप जितना छुपना चाहते हैं छुप जाइए, आप जितना भागना चाहते हैं भाग जाइए, आप नहीं बच सकते। जिस दिन इस पे इंक्वायरी हो गई, जिस दिन राफेल मामले पे इंक्वायरी हो गई, और वो इंक्वायरी पार्लियामेंट करेगी, जेपीसी करेगी, जिस दिन वो हो गया, दो नाम निकलेंगे, नरेंद्र modi, अनिल अंबानी, अनिल अंबानी, नरेंद्र modi. Thank you.
Rahul ji.